तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है कमेंटेड फैन डिमांडेड वीडियो है, जिसे कमेंट किया है हर्ट्स गेमर ने, जो कि है Snapdragon 4 Gen 2 versus Dimensity 700। तो देखते हैं कि कौन सा प्रोसेसर होने वाला है बेटर। लास्ट तक पूरा पूरा वीडियो देखिएगा ताकि आपको समझ में आए कि कौन सा प्रोसेसर बेटर हुआ। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. वीडियो यहाँ पे स्टार्ट किया जाए बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए, तो स्नैपड्रैगन जो अनाउंस किया गया था वो जून 2023 में है, डायमेंसिटी नवंबर 2020 में अनाउंस किया गया था। दोनों ही प्रोसेसर मिड रेंज में आते हैं। स्नैपड्रैगन का जो मॉडल नंबर है वो है S M forty four fifty, Dimensity का मॉडल नंबर है M T sixty eight thirty three V slash Z A. And T D P की बात करें तो जिसका जितना हाई what T D P होता है उतना बेटर प्रोसेसर बन जाता है। स्नैपड्रैगन का 4 और 5 वॉट हो सकता है, डायमेंसिटी का फिक्स 6 वॉट है, मतलब बेटर परफॉर्मेंस डायमेंसिटी में टीडीपी को लेकर आएगी, लेकिन टीडीपी को बढ़-, बढ़ने के साथ साथ आपकी heating and battery drain issue बढ़ जाती है। एंड अब बात करें यहाँ पे आर्किटेक्चर की, तो दोनों जो प्रोसेसर दिए गए हैं वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर हैं। स्नैपड्रैगन मिलेगा two core two point two Cortex A seventy eight, बाकी जो 6 कोर हैं वो टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है, कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव दिया गया है। डायमेंसिटी में यहाँ पे मिलेगा two core two point two gigahertz clock Cortex A seventy six, six core two gigahertz clock Cortex A fifty five. तो बेटर परफॉर्मेंस यहाँ पे अभी देखने को जो मिलेगी वो स्नैपड्रैगन है, क्योंकि स्नैपड्रैगन में जो कोर दिए गए हैं वो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट के साथ आते हैं and Cortex A seventy eight definitely better है कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स से। बाकी दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है, 2.2 पे क्लॉक है एंड दोनों में सेम कोर दिए गए हैं, 2 कोर परफॉर्मेंस एंड दो सिक्स कोर पावर एफिशिएंसी के लिए। तो अब बात करें यहाँ पे सीपीयू फ्रीक्वेंसी की, तो सीपीयू फ्रीक्वेंसी में जो आपको दोनों ही फ्रीक्वेंसी देखने को मिलेगी प्रोसेसर में वो सेम है, 2200 मेगाहर्ट्ज़। अब बात करें फैब्रिकेशन की, तो जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होता है उतना बेटर प्रोसेसर होता है वो। यहाँ पे Snapdragon 4 nanometer Samsung based technology के साथ है and Dimensity 7 nanometer T S M C based technology के साथ है। तो स्नैपड्रैगन में आपको बेटर पावर इफिशियंसी देखने को मिलेगी because ये 4 नैनोमीटर के साथ है। हाँ, स्नैपड्रैगन थोड़ा बहुत थ्रॉटल करता है बट 4 नैनोमीटर आप कंसिडर कर सकते हैं। एंड यहाँ पे बात करें ग्राफिक्स की, देखिए ग्राफिक्स के मामले में स्नैपड्रैगन मिलेगा एडनो 613 आर्किटेक्चर्स का एडनो 600 है एंड डायमेंसिटी मिलेगा Mali G fifty seven M C two इसका आर्किटेक्चर वॉल हॉल है। दोनों की फ्रीक्वेंसी की बात करें तो दोनों की फ्रीक्वेंसी भी ऑलमोस्ट सेम ही है, एक का 955 है एंड डायमेंसिटी का 950 मेगाहर्ट्ज़ है। एंड यहाँ पे जो इसका फ्लोटिंग पॉइंट्स है, मतलब flops floating point operation per second, Snapdragon का 450 प्लस होने के चांसेस काफ़ी हाई हैं एंड डायमेंसिटी का 243 गीगा फ्लॉप्स की स्पीड है। मेमोरी टाइप सपोर्ट में दोनों ही जो प्रोसेसर सपोर्ट करते हैं वो अलग अलग सपोर्ट करेंगे, बट इन फोन आपको सेम देखने को मिलेगा। स्नैपड्रैगन में L P D D R five का सपोर्ट दिया गया है, रैम फ्रीक्वेंसी इसकी 3200 मेगाहर्ट्ज़ की सपोर्ट करती है, but Redmi 12 and Poco M six Pro में L P D D R four X का सपोर्ट दिया गया है। एंड डायमेंसिटी का मैक्सिमम सपोर्ट ही L P D D R four X है, रैम फ्रीक्वेंसी 2133 मेगाहर्ट्ज़ की है। एंड स्टोरेज टाइप की बात करें, स्टोरेज टाइप यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन है यू एफ एस 3.1 का मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है, बट फोन में यू एफ एस 2.2 का सपोर्ट दिया गया है एंड डायमेंसिटी का मैक्सिमम सपोर्ट ही यू एफ एस 2.2 है।
अब बात करें यहाँ पे गेमिंग ग्राफिक्स डेटा की, तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन का डेटा मैंने Redmi 12 के 5G वर्जन से लिया है एंड यहाँ पे Dimensity का डेटा मैंने Redmi 11 Prime 5G से लिया है। तो बात करें फ्री फायर मैक्स की सबसे पहले, तो दोनों ही जो प्रोसेसर हैं वो 40 मैक्स हाई का सपोर्ट कर देते हैं एंड पबजी मोबाइल में आपको देखने को मिलेगा 40 एच डी हाई का support and call of duty की बात करें तो यहाँ पे भी सिमिलर सपोर्ट रहेगा 40 के साथ मीडियम हाई, मतलब जो आपको graphics in game graphics support देखने को मिलेगा वो दोनों ही प्रोसेसर में एकदम सिमिलर रहेगा। ओवरऑल परफॉर्मेंस के मामले में स्नैपड्रैगन ही बेटर आने वाला है। एंड अब बात करें यहाँ पे वीडियो कैप्चर की, तो वीडियो कैप्चर में Snapdragon one K sixty F का सपोर्ट करेगा, Dimensity में टू के थर्टी एफ का ऑप्शन मिल जाता है एंड वीडियो प्लेबैक भी ऐसी सेम देखने को मिलेगा। दोनों का डिस्प्ले रेजोल्यूशन भी सेम है, two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels का है एंड एन पी यू भी दोनों ही प्रोसेसर के साथ मिल जाते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो कनेक्टिविटी वाइज दोनों ही जो प्रोसेसर है वो फाइव जी सपोर्ट करेंगे। फोर जी में एल टी कैट एटीन का सपोर्ट दिया गया है, ब्लूटूथ 5.2 एंड 5.1 की टेक्नोलॉजी मिल जाती है। फोन में थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, यहाँ पे आपको कभी कभी 5.3 की भी टेक्नोलॉजी देखने को मिल सकती है because ये ब्लूटूथ का वर्जन अपग्रेड किया जा सकता है। एंड वाईफाई की बात करें तो स्नैपड्रैगन में 5 का सपोर्ट मिलेगा एंड Dimensity में भी वाईफाई 5 का ही सपोर्ट दिया गया है। अब बताता हूँ benchmark score, Geek benchmark score है ये। यहाँ पे जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस टेस्ट है स्नैपड्रैगन का वो 705 है, गीकबेंच 5 का वैसे स्कोर है ये। एंड यहाँ पे Dimensity का स्कोर 567 है, मतलब बेटर परफॉर्मेंस आपको स्नैपड्रैगन में ही देखने को मिलेगी because में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट का सपोर्ट आता है। एंड जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस है स्नैपड्रैगन का उसमें one thousand nine hundred ninety nine score आता है एंड Dimensity का one thousand seven hundred forty six score आता है, मतलब इसमें इस मामले में भी स्नैपड्रैगन बेटर रहने वाला है। Antutu बेंचमार्क स्कोर में यहाँ पे जो Antutu बेंचमार्क 9 का स्कोर है बस Dimensity का, एंड स्नैपड्रैगन का Antutu बेंचमार्क 10 का स्कोर है, four lakh forty five thousand तक स्कोर करेगा एंड Dimensity का थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड तक स्कोर करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखा जाए थ्री मार्क जो कि ग्राफिक्स डेटा को बताता है, स्नैपड्रैगन का 700 तक डेटा आएगा एंड Dimensity का 1200 आएगा, मतलब कि ग्राफिक्स के मामले में Dimensity थोड़ा सा बेटर रहेगा, बट इन गेम जो आपको फोन में सपोर्ट दिया गया है वो दोनों में सिमिलर दिया गया है, तो ज़्यादा डिफरेंस यहाँ से देखने को नहीं मिलेगा। अब बताता हूँ कंक्लूजन कि कौन सा प्रोसेसर आपको लेना चाहिए। देखिए जो सीपी परफॉर्मेंस के मामले में स्नैपड्रैगन है वो 37 स्कोर करेगा एंड Dimensity 35 स्कोर करेगा, because Snapdragon इसलिए बेटर हो रहा है क्योंकि इसमें कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट का सपोर्ट दिया गया है एंड बट दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है तो यहाँ से परफॉर्मेंस बेटर हो जाती है, मतलब दोनों की सिमिलर हो जाती है। एंड जो टीडीपी की बात की तो स्नैपड्रैगन में 4 what based TDP है एंड Dimensity में 6 what based TDP है, जिसकी वजह से Dimensity काफ़ी पावर उसकी बढ़ जाती है। एंड गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन 22 स्कोर करेगा एंड Dimensity का 25 स्कोर होगा। ओवरऑल के मामले में Dimensity एक बेटर परफॉर्मेंस देगा गेमिंग में, बट इन गेम ग्राफिक्स दोनों ही प्रोसेसर का सिमिलर है, तो गेमिंग के लिए आप कोई भी प्रोसेसर कंसीडर कर सकते हैं, बट थोड़ा मैं रिकमेंड करूंगा Dimensity because का थ्री डी मार्क बेटर आता है।
एंड यहाँ पे बात करें बैटरी लाइफ सपोर्ट की, तो बैटरी लाइफ सपोर्ट में स्नैपड्रैगन डेफिनेटली बेटर होगा बिकॉज ये फोर नैनोमीटर बेस्ड टेक्नोलॉजी के साथ है। एंड यहाँ पे डायमेंसिटी का स्कोर सेवेंटी एट है एंड ये seven nanometer T S M C based technology के साथ है। नेक्स्ट बात की जाए टेक रूम स्कोर, मतलब मैं क्या रिकमेंड कर रहा हूँ आपको। देखिए दोनों ही जो प्रोसेसर हैं काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर हैं। स्नैपड्रैगन ओवरऑल 41 स्कोर करेगा, डायमेंसिटी ओवरऑल 39 स्कोर करेगा। दोनों ही प्रोसेसर काफ़ी अच्छे प्रोसेसर हैं। परफॉर्मेंस के मामले में स्नैपड्रैगन थोड़ा सा बेटर होगा एंड यहाँ पे जो गेमिंग का मामला है उसमें डायमेंसिटी थोड़ा सा बेटर होगा। बाकी कनेक्टिविटी दोनों ही प्रोसेसर का एकदम सिमिलर है। एंड वीडियो कैप्चर के मामले में, डिस्प्ले के मामले में आपको डायमेंसिटी थोड़ा सा बेटर देखने को मिलेगा बिकॉज में टू के का सपोर्ट दिया गया है। एंड ओवरऑल दोनों ही अच्छे पावर पैकेज के साथ आते हैं। अगर आप इन दोनों प्रोसेसर में से कोई भी प्रोसेसर लेने वाले हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा एंड ताकि दूसरे लोगों की भी हेल्प हो सके। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि मेरी हेल्प हो सके। Thanks for watching.